नमसकार स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में तो जैसे कि आप सभी को पता है कि बिहार में 5 मैं तक लौगडाउन को बढ़ाया गया था लेकिन आज फिर से नितिश कुमार ने बेठक के बाद ईक आदेस जारी कर दिया है कि बिहार में lockdown को और बढ़ाया गया है तो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि बिहार में कब तक lockdown लागो रहेगा और lockdown के दोरान आपको किन किन चीज़ों में चूट मिलेगी और किन किन चीज़ों में पबंदया रहेगी तो आप सब हमें comment box में जरूर बता है कि आप बिहार कि किस जिले में रहते हैं आपका अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताएं तो आईए आपको बताते हैं आज की सबसे बड़ी ख़बर बिहार में छूट के साथ आट जून तक लॉडाउन लागो सभी तरह की दुकाने एक दिन के बीच खुलेगी खुलने के समय दो बजे तक बढ़ा सभी सरकारी ओफिस भी खुलेंगे जिहां बिहार सरकार ने लॉडाउन के चोटे चरण को आट जून तक बढ़ाने का फैसला किया है इसके साथ व्यापार को गति देने के लिए कई बड़े निडने लिए गये हैं अब सभी दुकाने एक दिन बीच कर खुल सकेगी सभी जीलों के डियम यह फैसला करेंगी कि किस तरह की दुकाने किस दिन खुलेगी इसके अलावा सभी खुल रही आवसिक चीजों की दुकाने अब सभी जगा सुबच 6 बजे से 2 बजे तक खुल सकेगी सभी सरकारिक कारियाले अब 25 परतिसत उपसिति के साथ साम 4 बजे तक खुलेंगे सभी प्राइवेट कारियाले अभी बंद रहेंगे आपको बदा दे कि सेम नितिस कुमार ने सोसल मेडिया के मायदम से लोगडाण बढ़ाने की गोशना की है और कहा है कि इस बार के लोगडाण में वैपार के लिए अतरिक चूट दी जा रही है सभी लोग मास्क पने और समाजिक दोरी का पालन करे अपने मंत्रियों और अधिकारियों के साथ वर्चुल बैठक के दोरान मिख मंत्री ने यह फैसला लिया है तो आए जानते हैं कि लोगडाण के दोरान किसमे पाबंदी रहेगी और किसमे छूट मिलेगी तो सबसे पहले सभी प्राइवेट ओफिस अभी बंद रहेंगे इनमें सिर्फ जरूरी सिवाव से सम्मादित कारेले को ही खोलने के अनुमती है सड़क पर सभी परकार के वाहन का परिचालन बंद रहेगा आवाजसक पेदल निकलना भी परतिबंदित रहेगा सबी स्कूल, कोलेज, कोचिंग संस्तान, ट्रेनिंग एवाँ और सेक्चनिक संस्तान बंद रहेंगे सरकारी स्कूल, कोलेजों में किसी तरकी परिच्छा नहीं होगी सभी धार्मिक इस्तल समाजिक राजनितिक मनोरंजन, खेल, कूद, सेक्षिनिक, सांस्क्रितिक एवब धार्मिक आयजन समारों बंद रहेंगे सिनिमा हौल, सॉपिंग मौल, कलब, स्विमिंग पूल, स्टेडियम जीम, पार्क आदे बी बंद रहेंगे सारजनिक इस्थलो पर किसी भी परकार के सरकारी एवं नीजी आयजन पर रोक रहेगा इसके अलावा आपको वदा दे कि लोगडाउन में जीन चीजों में चूट मिली है उसे पहले अस्पताल एवं आयने सम्मंदित स्वास्त प्रतिष्टान दवा दुकाने मेडिकल लेब नर्सिंग ओम एमुलेंस सवाय जार रहेगे ठेले पर घुम घुम कर सफल सबजी बेचने वाले सुबद 6 बजे से दो पर 2 बजे तक बेच सकेंगे रेश्टूरेंट एवं खाने की दुकाने के वल होम डिलेवरी के लिए सुबद 9 बजे से रात 9 बजे तक और एनच पर इस्तित धाबे टेक होम के आधार पर खुलेंगे गरामिन चेतरों में मंडेगा के तहत सरी चेतरों में सरी रोजगार योजना के अंतरगत किये जाने वले कायर चालू रहेंगे साथ जीला प्रसासन पुलिस सिविल डिफेंस विद्दूत आपूर्ती जलापूर्ती स्वचता फायर ब्रिगेड स्वास्त आप्दा परवंदन दूर संचार डाक विवाग से समधित कार्याले खुलेंगे बैंकिंग बीमा एवं एटिम से जोड़ी सिवाए और दोगिग एवं वी निर्मान कायर से समधित प्रतिष्टान सभी परकार के निर्मान कायर चालू रहेंगे एकोमर्स से जोड़ी सारी गतिविदिया क्रिसी एवं इस से जोड़े कायर चारी रहेंगे प्रिंट एवं, इलेक्टोनिक मीडिया, टेली कम्यूनिकेशन, इंटरनेस सिवाएं, ब्रोड कास्टिंग एवं, केवल सिवाएं जारी रहेंगे पेटोल पर्म, एलपेजी, पेटोलियम से समधित, खुदरा एवं, भंडारन, पतिष्टान, नीजी सुरक्षा सिवाएं चालू रहेंगे आवजसक खायद सामागिरे तता फल एवं सबजी, मास, मचली, दोध, पीडियस के दुकाने भी खुलेंगे इसके अलावा रेल हवाई सफर करने के लिए आप जा सकेंगे अपने प्राइवेट गाड़ी से आवजसक कारियों में सामिल सेवाओ के कर्मी नीजी वहान से जा सकेंगे स्वास्त सेवाओ से जोड़े वहान चलेंगे वैसे वहान जिने जिल्या प्रसाषन से पास प्राप्ते वे भी चल सकेंगे साती इंटरेस्टेट यात्रा करने वाले वहान भी आ जा सकेंगे इसके बाद बात करें साधी की तो साधी में 20 लोगों की ही अनुमति रहेगी इसमें बारात, जुलूस और डिजे नहीं रहेंगे तीन दिन पहले नजदी की थानी को सुचना देनी होगी अंतिम संस्कार स्राद में भी 20 वेक्तिव के ही अनुमती होगी इसी के साथ ये आसा करता हूँ कि आप सभी को लोगडाउन से जुड़ी सारी गाइडलाइन के बारे में पता चल गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को जरूर सेर करें साथ ही अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें